हेलो दोस्तों मैं सवरों मलिक आप सभी का टोपी की स्टेड में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज मैथ की वीडियो में हम देखने वाले मैथ के टोप 10 सवाल जो की रेलवे गुरूप डिके एकजाम के पॉइंट ओफ यू से बहुत इंपोर्टन रहने वाले है और देखे दोस्तों मैं आने के लर्निग अपर पढ़ाता हूँ यहाँ पर भी मैंने बहुत सारी मैथ की वीडियो अप्लोड की है अगर आपको वो वीडियो देखनी है अने के लर्निग आप डाउनलोड करके तो प्लीज इस वीडियो को end तक देखेगा, अगर समझ में है तो like share जरू करेगा, यहाँ पर पहला question है, sorry, algebra से, कि x plus 1 upon में x बराबर 4, तो x का square plus 1 upon में x का square का मान क्या होगा, अब यहाँ पर देखे, इसी type के 4-5 question बनते हैं, कैसे बनते हैं, यहाँ पर x की power 2 है, x की power 3 रख जाती है, x की power 4 रख दी जाती है, x की power 5 रख दी जाती है, आपका जो question आ सकता है exam में, यह तो square का आएगा, या cube का आएगा, यह पावर 2 का आएगा, पावर 3 का आएगा, इससे जादर नहीं आएगा, बट मैं आपको 5 तक कराऊंगा, ठीक है, तो इसका जो सबसे पहले step र रहा हूं, तो यहाँ पर आपको उन दोनों को plus में बदलना है, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखेगा, trick भी बहुत ही आसान है, बहुत ही easy है, और आपको यह question जरूर करके आना है, अगर exam में आता है, ठीक है, अगर यहाँ पर दे रखा है plus और यहाँ पर minus, तो उसको plus मे ही बदलना है, minus minus हो, plus minus हो, या minus plus हो, उसको plus में बदलना है, यह आपका trick का सबसे पहला step है, तो इसको ध्यान से देख लीज़ेगा, note कर लीज़ेगा, screen sort ले लीज़े, कहीं पर लिख लीज़े, ठीक है, चलिए, अब देखते हैं कैसे करना है, जब x की power 2 होगी, यानि कि x क square होगा, तो तब क्या करना है, तब आपको कुछ भी नहीं करना है, जो भी यहाँ पर लिखा होगा, जो भी यहाँ पर लिखा होगा, यानि कि x plus 1 upon में x का जो भी मान लिखा होगा है, वो उसका आपको square करना है, और मैंने क्या बोला, दोनों साइड में पलस पलस होगा, तो माइनस करना है, तो माइनस 2 कर देना, उठा के और कुछ भी नहीं करना है, ठीक है, एक बर बता देता हूँ, जो भी यहाँ पर मान होगा, उसको square करिए, तो 4 का square, और यहाँ पर मैंने बोला, जब दोनों साइड में plus plus होगा, तो क्या करना है, माइनस, ठीक है, तो यहाँ पर x की power क्या है, 2 है, तो बिल्कुल वही करना है, 4 की power आपको क्या करने है, 4 की power 2, यानि 4 का square करना है, अब की बार यहाँ पर क्या है, माइनस और plus है, ठीक है, तो माइनस प्लस में मैंने क्या बोला था, plus ही होना है, ठीक है, बस वो तो, जो माइनस होगा, किस condition में होगा, जब जो यह मैं plus 2 कर रहा हूं यह सिर्फ 2 की जब power होगी x की power 2 होगी तभी आपको करना है ठीक है अब x की power अगर 3 है उसमें क्या करना है रेखें यहाँ पे x की power क्या है 3 है तो इसका थोड़ा सा अलग है concept उसको जान लेते क्या है जब x की power 3 होगी तो जब भी यहाँ पे होगा उसकी power तो 3 तो करेंगे करेंगे आप बट यहाँ पे जो इससे पहले मैं क्या करता था माइनस 2 कर देता था यहाँ पे 3 माइनस नहीं होना है 3 की multiply 2 में multiply करके तब माइनस करना है एक बर बता देता हूँ सबसे पहले जो भी हाँ पे होगा उसका cube कर देना है ठीक है और फिर माइनस क्या करना है 3 यानि कि 3 की multiply 2 में करके वो माइनस कर देना है तो 2 की power 3 कितनी हो जाएगा या आपका 2 की cube 8 हो जाएगी और माइनस करेंगे 6 तो कितना हो जाएगा आपका 2 right answer आजाएगा आसा करता हूँ कि अब आपको समझ में आ रहा होगा ठीक है अभी समझ में नहीं आ रहा है तो वीडियो को दूसरी बार देखेगा और इस टाइब के question कर प्रेक्टिस करेगा तो easy समझ में आ देएगे ठीक है मतला अपने मन में सोचना है लिखना नहीं है हर चीज को लिखना नहीं होता है तो हम क्या लिख सकते है 2 into 2 4 होता है तो अब आपको क्या करना है जैसे 2 में करते थे वो बस दो बार यूज करना है वो ही concept दो बार यूज करना है जैसे हम 2 वाला करते थे जब x की power 2 होती थी जैसे उसमें करते थे बिल्कुल वैसी करना है इसका square करेंगे और minus 2 कर देंगे ठीक है यहाँ पर plus है यहाँ भी plus है तो minus हो जाएगा तो ठीक है 3 की आपका square हो जगर minus 2 तो कितना हो जगा 9 minus 2 अब second step में क्या करना है पहला तो आपको समझ में आ गया एक 2 का तो काम कतम होगा दूसरे 2 का इस 7 पे apply करेंगे दूसरे वाला 2 का ठीक है तो 7 का square minus 2 तो कितना हो जगा 49 minus 2 तो कितना हो जगा 47 is the right answer तो आसे करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा वैसे आपका देख लिए जो आपका पहले वाला है यानि कि x की power 2 और x की power 3 तक ही question पूछा जा सकता है अगर 4,5 का आता है in any case 4,5 का आता है तो आपको छोड़ के नहीं आना है ठीक है और आसे करता हूँ कि आपको 4 वाला भी समझ में आ गया होगा कुछ नहीं करना है यह 2 वाला यानि की 4 को हम क्या लिख सकते है 2 गुना 2 तो 2 गुना 2 में आपको 2 का एक बार पहले करना है फिर 2 का अलग से जो आएगा उस पर अपलाई करना है दो बार अपलाई करना है ठीक है अब x की power अगर 5 है तो तब कैसे करना है इसको भी देख लेते है यहाँ पर 5 में आपको क्या करना है 5 का code होता है 2 और 3 ठीक है यह निके आप code भी अगर ना सोचे तो आप सोचे 3 और 2 को मिला के 5 बनता है तो 2 और 5 आपको लिखना है अब 2 वाला concept यहाँ पर यूज होग बताया था कि 3 में आपको जो भी यहाँ पर होगाउस की multiply करके उसका minus करना पड़ता है ठीक है बहुत ही easy है 5 का बिल्कुल भी hard नहीं है 2 और 3 का x की power 2 का और x की power 3 का दोनों का combination बना के 5 का बन रहा है यह समझे लिए बस ठीक है तो 3 का square करा हमने 9 आगा 9 में से minus 2 तो 7 होगा फिर 3 में हम कैसे करते थे 3 का cube ठीक है और minus क्या करना है 3 into 3 ठीक है क्योंकि यहाँ पर power तो हमारी 3 होगी और जो भी यहाँ पर होगा उसकी multiply करके minus करते थे तो 3 के cube कितना हो जाएगा 3 की power 3 कितना हो जगा 27 और minus 9 करेंगे तो कितना हो जगा 18 अब 18 जो अभी यह answer नहीं आए 7 into 18 अभी यह step ध्यान रखने आपको क्योंकि अगर आपने हाँ तक भी कर लिया बहुत easy हाँ तक तो hard नहीं था यह वाला step जो है 7 into 18 जो भी दोनों का अलग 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 आएगा तो आसा करता हूँ कि आपको यह सारे कोशन समझ में आ गए होंगे algebra के ठीक है अभी मैं algebra और mensuration के और भी कोशन से ले के आऊँगा जो भी आपके exam के point of view से important है जो पहले पूछे जा चुके है अब चलते mensuration के कुछ कोशन से जो important है ठीक है चलिए चलिए next question है आपका एक work का परिमाप 40 meter है तो work का 6 तरपल क्या होगा तो बहुत ही simple question है और इस level के question आपके exam में जरूर पूछे जा सकते है ठीक है कैसे करना है एक work का परिमाप आपको 40 meter दे रखा है work का परिमाप क्या होता है देखे चारो बुझाओ का sum होता है परिमाप ठीक है तो मैंने क्या बनाया work बनाया और उसका एक पूझा को माल लिए x है ठीक है और ये परिमाप क्या होता है चारो बुझाओ का sum तो मैं क्या करूंगा x into 4 लिख सकता हूँ चारो बुजाओं का सम का मतलब क्या हो जाएगा जो भी एक बुजा अगर मुझे मिल जाए तो मैं उसमें 4 की multiply करके परिमाप निकाल सकते हूँ तो यहाँ पर क्या होगा x मैंने माल लिया एक बुजा है और multiply 4 की की तो यह 40 आ जाएगा तो यहाँ से हम x की value निकाल सकते है कैसे x बराबर 4 से divide कर देंगे तो x की value 10 आगए यानि कि ये भी 10 है ये भी 10 है और ये भी 10 है चेतरफल कैसे निकालते है सभी को पतल लंबाई इंटू चोड़ाई तो 6 रफल निकालने के लिए हमें लंबाई इंटू चोड़ाई करनी पड़ेगी तो यहाँ पर ये भी 10 होगा ये भी 10 होगा तो दोनों की multiply कर देंगे यानि कि आप ऐसे भी कर सकते 10 का square कर देंगे तो कितना हो जाएगा 100 cm is the right answer ठीक है तो छेतरफल कितना हो जाएगा तो 100 cm हो जाएगा simple है question मुझे भी पता है बट इसी level के questions आपके exam में आएंगे ठीक है धिहान से देख लीजेगा ये जितने भी questions मैं अभी लेके होंगा एक भी question को नहीं छोड़ना है इस तरीके questions आपको जरूर करके जाने है next देखते हैं next आपका जो question है इसको देख लेते हैं यहाँ पर दिया है एक work का विकन 15 root 2 cm है तो work का छेतरफल और परिमाप ग्याद करो देखे हैं आपको छेतरफल और परिमाप दोनों ग्याद करने विकन आपको दे रखा है तो एक work का विकन आपको दे रखा है याणि कि diagonal दे रखा है आपके ये 15 root 2 ये दे रखा है आपको ये given equation में अब यहाँ पर एक बहुत ही important चीज में आपको बताने वाला हूँ बहुत से बच्चों को पता होगी अगर किसी को नहीं पता है तो इसको जान लिजे कि विकन का जो diagonal होता है याणि कि जो ये होता है विकन होता है वर्क का जो विकन होता है उसमें root 2 की multiply हो रखी होती है ठीक है तो अगर मैं यहाँ पर देखू 15 root 2 लिखा है तो यानि कि जो भी भुजा होगी उसमें root 2 की multiply होके आपका विकन आता है ठीक है तो जो भी भुजा होगी उसमें root 2 की multiply होगी तो यहाँ पर अगर मैं इसको लिखू 15 क्योंकि यह भी 15 होगी, यह भी 15 होगी, और यह भी 15 होगी, ठीक है, तो परिमाप कीतना हो जाएगा 15 into 4, तो यह तो हो जागा आपका 600, ठीक है, सोरी 60 हो जाएगा ना ठीक है 15 चोका 60 तो आपका यह राइट आंसर हो जाएगा परिमाप हो जाएगा आपका 60 ठीक है तो यह तो आपका आगया परिमाप फिर छेतरपल की अगर बात की जाए तो छेतरपल कैसे निकालते हैं भई length into breath कर देते हैं ठीक है तो यहाँ पर आपकी यह भी 15 है यह भी 15 है तो यह भी 15 है यह भी 15 है तो आपको क्या करना है 15 into 15 कर देना है यह आपका 225 right answer हो जाएगा आसा गरता हूँ कि आपको यह भी समझ में आ गयो गा इसमें जो समझने वाली चीज है यह है कि विकन क्या होता है बुजा की जो भी जो भी आपको अगर बुजा पता है उसका विकन निकालना है तो क्या करना है बुजा की गुणा रूट 2 में करनी है ठीक है तो यहाँ पर आपकी 15 रूट 2 लिखा तो 15 रूट 2 में लिख सकता हूं तो बुजा आपकी 15 हो जाएगी ठीक है भई, ऐसा करते हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा अब एक कोशन आपका ये पूछ जाता है ये मैंने आपको पहले भी करा रखा है, एक बरोड करा देते हैं एक वर्क की बुजा 20% बढ़ा दी जाए तो वर्क के छेतरपल में कितने परतिसत की वरद्दी होगी दीक है अगर वर्क का एक बुजा बढ़ा ही जाती है तो इसका मतलब सारी बुजा बढ़ेगी, ठीक है ये 20 से बढ़ेगी, तो फिर ये भी 20 से बढ़ेगी ठीक है तो अगर ये इस तरीके से बढ़ेगा तो छेतरपल कितना बढ़ेगा ये आपको बताना है ठीक है वर्क की बुजा 20 cm बढ़ा दी जाए तो वर्क का छेतरपल में कितने परतिशत की व्रद्धी होगी तो आपको simply आपका effective percentage वाला formula अप्लाई करना है यानि कि 20% से बढ़ी तो 20% से बढ़ी length बढ़ेगी तो आपका दोनो percentage को एक बना लीजे टोटल percentage जो भी बढ़के आएगी वो निकल के आजाएगी ठीक है तो 20 प्लस 20 प्लस 20 इन्टो 20 अपोन में 100 करेंगे तो यहांसे यह 2-0 से 2-0 कट जाएगी तो 20 और 20 40 और यहांपे कितना हो जाएगा 2-2-4 तो टोटल आपका कितना बढ़ जाएगा 44% छेतरपल में वरद्धी कितनी होगी 44% यही आपका rate answer आजाएगा ठीक है भई तो यह बहुती simple होता है पस आपको यहाँपे याद रखना होता है कि वर्क की अगर भुजा 20% से बढ़ा दी जाए तो छेतरपल में कितनी वरद्धी होगी आपको दो बार इसको यानि कि दोनों बढ़ेगी फिर छेतरपल का बढ़ने का मतलब है कि सारा बढ़ेगा तो इसका मतलब आपका यह आपको apply करना है और भी तरीका है बट यह सबसे best और सबसे easy है ठीक है इसको निकालने के कहीं और भी तरीक है बट यह सबसे best है आपको effective percentage का formula याद भी होगा बस आपको यह apply करना है चलिए फिर next question पे चलते हैं देखे एक यह question है बहुत ही अच्छा है इसको कैसे करेंगे इसको भी देख लेता है एक चात्र वास में 35 चात्र थे यदि चात्रों की संख्या में 7 की वरद्धी कर दे तो खाने पर परती दिन 42 रुपे की वरद्धी होगी परन्तु ओसत खर्च में एक रुपे परती चात्र की दर से कमी होगी पहले खाने पर परती दिन खर्च कितना था यहाँ पर 35 चात्र थे पहले सबसे पहले question को समझे लिजे 35 चात्र थे पहले ठीक है यदि चात्रों की संख्या में वरद्धी होगी यानि कि 7 चात्र और बढ़ गए उनके आने से खाने पर परती दिन में 42 रुपे की वरद्धी होगी देखे 7 चात्र आने पर खाने में तो वरद्धी होगी खाने के परती दिन जो बढ़ोतरी होई है वो 42 रुपे परती दिन से वरद्धी होगी है परन्तु ओसत खर्च में कमी आ गई ओसत खर्च में कमी आने का मतलब यह हुआ है कि जितने पहले चातर ओसत ली जितने पहले चातर खा रहे थे उसके हिसाब से उनका खर्चा कम है जो साथ चातर आये हैं उनका खर्चा कम है यानि कि यह जितना भी खर्चा परती चात्र करा रहे थे उन से यह साथ चात्र जो आए है इनका परती चात्र खर्चा कम है ठीक है तो यहाँ पर बता है कि एक रुपे से खर्च में कमी आगई तो परती चात्र की दर से कमी होगी एक रुपे की पहले खाने पर पड़ती तिनी खर्च कितना था पहुत यह easy question है मैं आपको एक-एक step इसको बताऊँगा यहापे पहले 35 चातर दे 7 चातर बढ़ा दिये गए 7 चातर के आने से 42 रुपे का खर्चा बढ़ा पर average एक रुपे से कम हो गया ठीक है एक से कम होने का मतलब क्या है ओसत की कम होने का मतलब क्या है कि जो 35 चातर थे ठीक है उनका तो कम हुआ ही हुआ है जो 7 चातर मतलब आये हैं उनका भी कम वो खुद का तो कम लेके आये हैं जो नए जो पहले उसे पुराने चातर है उनका भी कम कर दिया गया तो उनका कितना कम हो गया 42 का 42 का 1-1 से कम करेंगे तो कितना हो गया 42 अब मैं आपको एक चीज बताता हूँ देखें आपर ध्यांदर सुन लिएगा यानि कि यह जो 7 छात्र है यह खर्चा कितना करा रहे है 42 और इनको खर्चा कराना कितना था इनको 84 अगर यह जो साथ चात्र आ रहे थे यह 84 रुपे खर्च कराते तो चात्रों का जो ओसत था वो change नहीं होता वो decrease नहीं होता वो maintain रहता ठीक है तो यहां पर इनका खर्च कितना कम करा रहे हैं 42 कम करा रहे हैं तो अगर यह पूछा जाए कि कितना खर्च कम करा रहे हैं तो 42 आता तो हम क्या करेंगे 84 को साथ से बाग कर देंगे ना ठीक है क्योंकि यो साथ चातर थे इनको खर्च तो कराना था इतना और खर्च करा रहें सिर्फ इतना तो ओल्ड आवरेज आजाएगा 84 को सेवन से डिवाड करेंगे तो 12 आजाएगा ठीक है तो पहले खाने पर खर्च कितना होता था 35 चातर थे ठीक है 12 रुपे पर चातर खर्च हो रहा थो तो पहले खर्च था आपका 420 का ठीक है आसा गरतों कि आपको समझ में आ गया होगा देख जost में कमी आई ओषथ में कमी आने का मतलब यह जितना खर्च ने कराना था उतना खर्च यह नहीं करा रहें कितना खर्च कम करा रहें हैं पहले वाले जो 35 चातर थे ठीक है तो 35 गुणा बारा कर दीजे यह आपका 427 एगा रहे टांस है आसा गरतों कि आपको समझ में आगया होगा अगर समझ में नहीं आए तो मुझे क्योंकि इस चैप्टर से कोईच खास कोशन बनते तो नहीं है बट एक कोशन तो बनता है कराना ठीक और अच्छा कोशन है एक नाव बिंदू A से बिंदू B तक धारा की साथ यातरा करने में और वापस बिंदू C जो की A और B के बीच में है तक आने में कुल 26 गंटे का समय ल ठीक है डारेक्ट भी एक दम समझ में नहीं आने वाले है एक नाव बिंदू A से बिंदू B तक धारा के साथ यातरा करने में और वापिस बिंदू C जो की A और B के बीच में है यानि कि A और B दो बिंदू है और यहां से एक नाव ने चलना स्टार्ट किया ठीक है यहां से चलना स्टार्ट किया और यहां तक B तक पॉइंट तक पहुँच गई फिर वापिस भी आ गई यानि कि धारा इस डारेक्शन की जा रही है धारा जो इस डारेक्शन में थी उसी डारेक्शन में जाने में और यहां से फिर आने में जो A और B के बीच में एक C पॉइंट पर वो आ चुकी है नाव ठीक है यानि कि यहां से A से B तक चली भी गई और वापिस आ भी गई और वापिस कहा तक आ चुकी A और B के बीच में एक C पॉइंट है जो दोने के बीच में है ठीक है आने में उसे 24 गंट, सोरी 26 गंटे लगते हैं गंटे का लगता है यदि दारा की चाल 4 किलोमेटर परती गंटा थी और नाव की चाल 10 किलोमेटर परती गंटा है ठीक है? तो बिंदू A से बिंदू B तक के बीच की यह नाव घई और वापिस आई ठीक है और आई कितनी सिर्फ आधी बीच में कहीं पर रुख गए तो यह 2D distance है तो यह D हो जाएगी distance ठीक है यहाँ पर हमें क्या पता है बोट की चाल पता है 10 km प्रती गंटा और जो करंट की है यानि की धारा की चाल कितनी पता है 4 km प्रती गंटा तो यह से down stream आप stream निकाल सकते है down stream कैसे निकालते है वह दोनों की चाल को plus कर देंगे तो आपका हो जाएगा upstream ठीक है sorry down stream और जब आपका दोनों का difference निकाल लेते हैं तो यह क्या हो जाता है upstream ठीक है upstream यानि की देखिए जब धारा की विपरीद दिसा में जब चलते है यानि की धारा अगर इस direction में जा रहे है तो आपगा now की डीक्षण यह है तो वो तो हो जाती है upstream और जब धारा की ही direction में move करती है now तो वो हो जाती है down stream तो down stream में तो चाल कैसे निकालते है दोनों की चाल को plus कर देते हैं वो तो हो जाती है आपकी downstream और जब धारा के विपरीद दिशा में चलेगी यानि कि धारा इस direction के और नाव इस direction में चलेगी तो वो आपका दोनों का difference होता है तो ये कितना हो जाएगा 10 और 6 का सोरी 10 और 4 का difference कितना हो जाएगा 6 पूरी distance तो आपकी 2D है ना यहां से यहां तक मैंने कितनी मानी थी 2D मानी थी तो 2D को हम downstream से divide करेंगे कितनी चाल है 14 km पर हार क्यों मैंने divide किया है क्योंकि एक ही direction में इसी direction में तो आपकी धारा चल रही थी और इसी direction में आपकी नाव चल लही थी तो यह downstream बन गया तो 2D को तो आप divide करेंगे 14 से और D को divide करेंगे 6 से क्योंकि जो D है आदर distance है यह धारा के विपरीद दिसा में चल के आई है और इसमें total समय कितना लगा है 26 गंटे को इसके आपकी रख लेंगे equal तो यहां से आपका D निकल के आ जाएगा ठीक है किस तरीके से देखें दोनों केलसियम लिजे कितना जाएगा 42 तो यहां पर कितना हो जाएगा 6D और 7D ठीक है क्रोस मल्टिप्लाई कर लिजे तो 42 इंटू 26 और इधर कितना हो जाएगा दोनों को plus करेंगे 13D तो D बराबर आपका 42 इंटू 26 और divide by 13 13 से 26 जाएगा 2 टाइम तो D बराबर कितना हो जाएगा आपका 84 तो D आपका हो जाएगा 84 ठीक है और यह आपका D निकल के आए इस चीज़ का जहान दखेगा डिस्टेंस टोटल नहीं टोटल डिस्टेंस कितनी है हमारी 2D तो हमें इस 84 में 2 की भी multiply करनी पड़ेगी तो distance आपके आजाएगी 168 मेटर ठीक है मेटर है या किलो मेटर है यह देख लेते हैं क्योंकि यहापे नहीं बताया तो इसका मतलब sorry यह किलो मेटर होगी क्योंकि यहापे किलो मेटर पर आरके उसमें दे रखाएना चाल तो यह आपकी 168 किलोमेटर हो जाएगी तो आसा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगे सारे questions तो अगर समझ में आया तो please वीडियो को लाइक करिएगा और PDF लेने के लिए नीचे description box में टेलिग्राम का लिंक दे रखा है